Welcome back guys, कैसे हो आप सब। तो वीडियो आपने देख रहे हैं, ये वाला वीडियो कैसे बनाना है पूरा डिटेल में बताएंगे और बहुत ही इजी है, बट इसको ध्यान से देखना होगा। इस वीडियो में देखे होंगे तो फ्लैश लाइट भी आपको देखने को मिल रहा है। इसके बाद से टेक्स्ट एनिमेशन जो देखने को मिल रहा है वो बहुत ही सिंपल है, बट उसको लिए आपको ध्यान से देखना होगा। तो चलो स्टार्ट कर देते हैं। और उससे पहले बोलना चाहेंगे, अगर आप चैनल पर नया हो, पहली बार आए हो, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले हम लोग Alight Motion एप्लीकेशन को इधर से ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे प्लस करेंगे, नौ सोलह का रेशियो लेंगे, रेजुलेशन में सेवन ट्वेंटी, फ्रेम रेट में थर्टी ले लो, बैकग्राउंड में ब्लैक लेके क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। या यहाँ पे एक फ़ोटो ऐड करना है तो प्लस करते हैं, मीडिया पे जाते हैं गाइस और अपना गैलरी से एक फ़ोटो को ऐड कर लेंगे, ठीक है। वो कोई भी फ़ोटो हो सकता है, जो भी आप फ़ोटो इसमें ऐड करना चाहते हो वो यहाँ पे एक फ़ोटो ऐड कर लो। चलो मैं ये वाला फ़ोटो ऐड करता हूँ। उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया सेलेक्ट कर लो, इसको थोड़ा सा जूम कर लो। क्लियर है गाइस। अब इसका जो है ना, इस पर क्लिक करके ब्लेंडिंग वाला ऑप्शन पे जाओगे और इसका ऑपोसिटी इधर से कम करके ट्वेंटी फाइव कर दोगे। क्लियर है। इतना हो जाने के बाद अब आपको प्लस करना है, मीडिया पे जाना है और अपना गैलरी से एक साउंड को ले लेना है, जो ये वाला वीडियो है। ये वाला मैं साउंड ऑलरेडी दे दूंगा आपको Telegram पे, तो वहाँ से मिल जाएगा ईजिली, तो ले लेना। और वीडियो पे क्लिक करना, थ्री डॉट पे क्लिक करना और एक्सेप्ट ऑडियो कर देना, वीडियो पे क्लिक करके डिलीट कर देना, ठीक है। इसको क्लिक करके होल्ड रखोगे, नीचे में लाकर छोड़ देना, स्लाइड करके लास्ट तक जाओगे, फोटो पे क्लिक करो, स्पीड पे जाओ और इस एरो पे क्लिक कर दो, ठीक है। अब एक चीज़ आपको ध्यान से देखना होगा, जहाँ जहाँ आपको फ्लैश लगाना है, मान लीजिए जहाँ जहाँ फ्लैश मैं लगाया था उसके लिए मैं जो कल भी वीडियो बनाया था, इफेक्ट पे जाओगे, ऐड इफेक्ट पे जाओगे और कलर एंड लाइट पे चले जाओ, एक्सपोजर एंड गामा को ले जाके स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक कर लो। सपोज डेट कि आपको यहाँ पे लगाना है तो एक प्लस लगा दो, इसके बाद से एक और प्लस लगा दो और इसके बाद से एक और प्लस लगा दो, तीन प्लस आपको करना है। और बीच वाले प्लस को आ जाने के बाद एक्सपोजर को जो है इधर से वन कर देना है, ठीक है। अगर अब आप देखोगे तो ये देखोगे तो ये एक फ्लैश करेगा। क्लियर है गाइस। तो ये एकदम फ्लैश क्लियर है। अब जहाँ जहाँ फ्लैश लगाना चाहते हो कुछ इसी तरीक़े से फ्लैश को लगा सकते हो, ठीक है। अच्छा, इस वीडियो में आप ये भी देखें, मेरा एक चैनल का लोगो है, तो अगर आपको चैनल लोगो बनाने आती है तो अच्छी बात है, नहीं तो इस अब मेरे चैनल पे जाओगे तो प्लेलिस्ट मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो प्रॉपर एक वीडियो बनाया है कि अपना चैनल का लोगो कैसे बनाते हैं, तो वो भी आप बना लेना, बहुत ही ईजी है। इसके बाद से ये जो पहला गाना है, ठीक है, पहला गाना यहाँ पे आपको लिखना है। तो चलो सबसे पहला वर्ड मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गाइस। सबसे पहला वर्ड है तुमको देखे बगैर, तुमको देखे बिना, ठीक है। तो यहाँ तक मेरा पहला वर्ड आ रहा है, तो यहाँ पे प्लस करते हैं, टेक्स्ट पे जाते हैं, यहाँ पे लिखते हैं तुमको, ठीक है।
ध्यान से देखो। और ये अलाइनमेंट वाला लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे देखो चार पांच लाइनिंग है, इसको एक बार क्लिक कर दोगे तो आप बीचों बीच में आ जाता है। रोबोट रेगुलर पे जाके विक्टोरिया वाला फॉन्ट ले लेना और कलर पे जाके वाइट कलर को चूज़ कर लो। एटीन पी टी पे जाना है, थोड़ा सा इसको बढ़ा के ट्वेंटी फोर कर लो, ओके पे क्लिक कर दो। अब मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाओगे, इस टेक्स्ट को यहाँ पे हम लोग रखेंगे। इसके बाद से पहला टेक्स्ट कहाँ तक है वहाँ तक रख देंगे, बाकी पार्ट को कट करेंगे। अब इसके बाद से बॉर्डर एंड साइड पे जाओगे, देन थर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लो, इसको यहाँ से इनेबल कर दो, ये काम आपका कंप्लीट, ठीक है। अब इसमें एक इफेक्ट लगाना है तो इस पर क्लिक कर लेते हैं गाइस। क्लिक करने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाओगे, यहाँ पे एक प्लस लगा दो। इसके बाद से थोड़ा और आगे बढ़ के यहाँ पे एक प्लस लगा दो। जो पहला वाला प्लस लगाए उसको थोड़ा सा नीचे कर दो इतना, ठीक है। अब ये देख लो कुछ इस तरीके से जाएगा, क्लियर है गाइस, ये देख लो क्लियर है। अच्छा, अब इसमें ये स्पीड में जा रहा है, बट इसमें एक और इफेक्ट लगा देना है, तो इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ सर्च करना है फेड इन फेड आउट, ठीक है, हो गया। यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लो। अब देखोगे तो एकदम स्मूथ जाएगा, ये देख लो कितना स्मूथ लग रहा है ना, देखो कितना क्लियर है। और यहाँ पे नीचे में इसका चैनल लोगो लगा दोगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। अब नेक्स्ट वर्ड लिखने के लिए इस पर क्लिक करो, यहाँ से कॉपी इफेक्ट कर लो, कॉपी लेयर कर लो, यहाँ से पेस्ट करो, जहाँ तक आपका वर्ड है वहाँ तक वर्ड को रखोगे और इस पर क्लिक करके एडिट टेक्स्ट पे जाके जो भी आपका वर्डिंग है सिर्फ वर्डिंग को चेंज कर दो, ठीक है। ये टेक्स्ट और जो भी इस वीडियो में मैं यूज़ करूँगा सब कुछ आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा। अब आपको करना क्या है, सिंपल काम है, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक ब्लैक स्क्रीन वीडियो मिलेगा, उसको ऐड कर देना है गाइस। चलो उसको ऐड कर देते हैं पहले।
तो गाइस सब देख सकते हैं ये वाला ब्लैक स्क्रीन में वीडियो मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद से थ्री डॉट पे जाकर फिल स्क्रीन कर लेना है, ब्लेंडिंग पे जाके इसको लाइटिंग पे क्लिक कर देना है और लास्ट में देख लेना है कहाँ एक्स्ट्रा है, वहाँ से सिंपल सा कट कर देना है। तो वीडियो आपका बन के पूरा रेडी हो गया। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों में भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों, thank thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले take care, bye bye, love you all, जय हिंद।